नमस्कार प्यारे बच्चों, विनिंग एज स्टडी पॉइंट में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज 10th polynomial के लिए सेकंड क्लास शुरू कर रहा हूं, जिसमें मैंने लास्ट क्लास में आपको पॉलिनोमियल के बारे में बताया था कि किस प्रकार से वो डिवाइड हुए हैं और उनमें हमें क्या-क्या चीजें पढ़नी है और कुछ फॉर्मूलों के बारे में मैंने डिस्कस किया था। और उसके बाद लास्ट में मैंने आप लोगों के सामने कुछ पॉलिनोमियल्स लिखे थे और मैंने पहले पॉलिनोमियल्स को सॉल्व करना सिखाया था कि पॉलिनोमियल को कैसे सॉल्व किया जाए और जब वो पॉलिनोमियल सॉल्व हो जाए तो उसके बाद उसको हम कैसे वेरीफाई करेंगे, वो आज हम सीखेंगे। तो वेरीफाई करना मैंने नहीं सिखाया था, वो आज हम सीखेंगे। फिलहाल अभी पहले फिर से उसी टॉपिक पे आ गया हूं मैं कि हाँ जी, पहले पॉलिनोमियल को सॉल्व करके दिखाओ कि आखिरकार पॉलिनोमियल सॉल्व होगा कैसे। तो आपके सामने मैंने ये तीन पॉलिनोमियल लिख दिए हैं, x square minus five x plus four, थोड़ा बड़ा करके लिख देता हूं, x square minus five x plus four, ठीक है। ये आपके सामने मैंने एक पॉलिनोमियल लिख दिया है और कहा है कि भाई इसको सबसे पहले आप सॉल्व कीजिए। तो मैंने क्या बताया था, किसी भी पॉलिनोमियल को सॉल्व करने से पहले उसके आगे इक्वल टू जीरो लगाते हैं ताकि वो इक्वेशन बन जाए। क्या बन जाए? इक्वेशन बन जाए। और प्यारे बच्चों, फिर हम इसके बाद अब इसको सॉल्व करना शुरू करेंगे। सॉल्व करने का तरीका मैंने बड़ा सिंपल सा लिया था कि भाई डिजिट एक्स स्क्वायर के आगे जो भी होगा उसे उठाइए, लास्ट वाले को उठाइए, मल्टीप्लाई कीजिए, फोर वन जा फोर। अब मैं इसका अगर फैक्टर कर देता हूं तो मुझे पता है टू टू का फैक्टर बनेगा, लेकिन टू टू जा फोर, फोर और वन क्या होता है? फाइव होता है। फोर और वन क्या होता है? फाइव होता है। अब मैंने ये भी बताया था आपको कि बच्चों फाइव अगर हमें देख पहुंचना है तो देखो फाइव हमें चाहिए कैसा, प्लस का या माइनस का। अगर प्लस का चाहिए तो भाई दोनों को प्लस वाला four x plus one x, और अगर माइनस का चाहिए तो दोनों माइनस के, क्योंकि जब भी सेम साइन होगा तो इंक्रीज, अपोजिट साइन होगा डिक्रीज। ये बातें हम लास्ट क्लास में कर चुके हैं। तो x square minus four x minus x plus four, यही होगा फोर और एक्स, ठीक है। इन दोनों में कॉमन देखिए, x common x minus four. अच्छा इन दोनों में, अच्छा बच्चों अब मैंने क्या बताया था, जब कुछ भी कॉमन ना आए तो वन कॉमन लेते हैं, लेकिन बच्चों यहां पे हमें माइनस का वन कॉमन लेना पड़ेगा। क्यों लेना पड़ेगा? क्योंकि अंदर हमें सेम चीज बनानी है, और जब हमें सेम चीज जबरदस्ती करके बनानी होती है तो जबरदस्ती हम कॉमन क्या लेते हैं, माइनस, ताकि x हो जाए प्लस का और फोर हो जाए माइनस का। हो गए सेम। अब x minus four और एक बार x minus one equal to zero. अब एक बार इसको जीरो के बराबर और एक बार इसको जीरो के बराबर, माइनस की चीज इधर आके प्लस, माइनस की चीज इधर आके प्लस। तो प्यारे बच्चों आपको ये दो चीजें मिल गई हैं, ठीक है। चलिए अब जरा इसको सॉल्व करेंगे।
इसको पहले इक्वेशन बनाएंगे इसे, अब इसको इससे मल्टीप्लाई, तो कितना बन जाएगा, ट्वेल्व बन जाएगा। ट्वेल्व का फैक्टर बनाते हैं तो टू से सिक्स, टू से थ्री, थ्री से वन। मुझे यहां पे क्या चाहिए, वन एक्स। मुझे यहां पे क्या चाहिए, वन एक्स। तो चलिए मेरे पास कंटेंट आया क्या, टू टू जा फोर, थ्री वन जा थ्री। क्या फोर और थ्री का गैप वन होता है? तो जब फोर और थ्री का गैप मुझे वन मिल गया तो मुझे ये देखना है अब कि मुझे वन चाहिए कैसा, प्लस का या माइनस का। तो भैया प्लस का चाहिए। तो जब मुझे प्लस का चाहिए तो बड़ा नंबर प्लस और छोटा नंबर माइनस। क्यों? क्योंकि जब भी छोटी वैल्यू चाहिए होती है तो अपोजिट साइन और बड़ी वैल्यू चाहिए होती है तो सेम साइन। ठीक है। अच्छा, अब हमें प्लस का वन चाहिए तो बड़े वैल्यू को प्लस का, छोटे वैल्यू को माइनस का। सॉल्व कीजिए जरा, बड़े वैल्यू को प्लस, छोटे वैल्यू को माइनस। हाँ जी। अच्छा, अब सिक्स भी टू के टेबल में आता है और फोर भी टू के टेबल में आता है। ठीक है, तो मैं यहां से टू तो कॉमन ले ही लूंगा और साथ ही मुझे x भी कॉमन दिख रहा है तो मैंने निकाल लिया। हाँ जी, सिक्स में से टू कॉमन निकाल लिया तो थ्री टू जा सिक्स होता है, टू निकाला बचा क्या, थ्री एक्स। हाँ जी, x तो निकल चुका है। फोर जो होता है वो टू टू जा फोर होता है, टू निकाल लिया बचा क्या, टू। सही बात है। अच्छा, थ्री एक्स और माइनस टू में तो कुछ कॉमन है ही नहीं, थ्री एक्स और टू में से कुछ भी कॉमन नहीं है, तो जब कुछ भी कॉमन नहीं है तो वन आएगा। लेकिन मुझे थ्री एक्स और टू दोनों कैसे चाहिए, प्लस के, तो यहां पे हमें क्या करनी है, जबरदस्ती। और जबरदस्ती जब भी हम करते हैं तो क्या निकालते हैं, कॉमन, माइनस। क्या निकालते हैं, कॉमन, माइनस। तो बस होगा गेम स्टार्ट। देख रहे हो, आपने आप आंसर आपको खुद देता चला जाएगा, ये आपको कुछ करना ही नहीं है। जो छोटी मोटी बातें हैं बस उसी को पकड़ के सॉल्व करना शुरू कर दो। कभी भी आपको मैथ ना फंसाएगा नहीं। मैथ इतनी सरल चीज है कि अगर आपको एक बार कंटेंट मिल गया कि हाँ जी मेरे को सॉल्व करने का तरीका पता है, तो बस वो होता चला जाएगा, सीधा आपको लाके आंसर पर रोकेगा, बीच में कहीं अटकोगे ही नहीं। तो प्लस की चीज इस तरफ आके माइनस, ये मल्टीप्लाई है तो इधर आके क्या करेगा बच्चों, डिवाइड। ये माइनस की चीज इधर आके प्लस और ये मल्टीप्लाई इधर आके डिवाइड। तो लो बच्चों आपके सामने ये भी दो आंसर तैयार। क्या मेरे सभी बच्चे इसको कर लेंगे? कराने की जरूरत तो नहीं है, ठीक? सबको समझ में आया? ठीक, चलो एक मैं क्वेश्चन अपनी तरफ से और देता हूं, ठीक है, आप इसको उतारो फिर मैं एक क्वेश्चन और देता हूं। तो बच्चों फिर से मैंने आपके सामने तीन पॉलिनोमियल लिखे हैं जिनमें मैंने इनको इसको इक्वेशन बना दिया, इसको इक्वेशन बना दिया और लीजिए मैंने इसको भी इक्वेशन बना दिया। अब इन तीनों क्वेश्चनों को हमें सॉल्व करना है, ठीक है।
इससे ये सॉल्व करने से आपको एक बहुत बड़ा फायदा मिलेगा कि आप फोर्थ चैप्टर जब करोगे ना तो आपको ऑलमोस्ट यही सारी चीजें दिखाई देंगी, ठीक है। और ये वही मैंने इक्वेशन, ये इक्वेशंस लिए हैं जो आपके बोर्ड के पेपर में आए हुए हैं कई बार, ठीक है। चलिए, तो सॉल्व करना हम जानते हैं, अब सॉल्व करना शुरू करते हैं। बस अब मैंने इसमें थोड़ा सा फर्क ये किया है कि नंबर मैंने अब की बार थोड़े बड़े बड़े लिए हैं। अब तक तो छोटे छोटे से थे तो बड़े इजीली सॉल्व कर लेते थे, लेकिन इस बार थोड़े से बड़े नंबर लिए मैंने। चलिए तो इसको सॉल्व करते हैं। तो आपको पता है इसके आगे तो कौन है, वन। वन की मल्टीप्लाई 156 से कर दो, तो 156 से करेंगे तो 156 ही आएगा, ठीक है। टू से करो तो कितना आएगा, सेवन एट। टू से करो कितना आएगा, थ्री नाइन। थ्री से करो कितना आएगा, थर्टीन, और थर्टीन का वन से, ठीक है, हो गया, इजी है। चलिए अब हमें क्या चाहिए बच्चों, यहाँ पे चाहिए वन। मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, वन। तो मुझे कुछ भाई यहाँ पे गैप निकालना पड़ेगा वन का, तो कैसे होगा, टू टू जा फोर और फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और थर्टीन वन जा थर्टीन। हाँ भाई तेरह में से बारह जाएगा तो एक आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। अब मुझे एक चाहिए कैसा, प्लस का, तो मैं तेरह नंबर रखूंगा बड़ा यानी प्लस वाला, और बारह नंबर रखूंगा छोटा यानी माइनस वाला। हो गया जी, सिंपल। तो यानी इसका मतलब मैं एक सौ छप्पन को बारह गुने में तेरह लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, क्योंकि भाई उसी का ही तो फैक्टर है ये, बारह गुने में तेरह, ठीक है। चलिए अब क्या करना है, आगे की कहानी आपको पता ही है कि भाई क्या करना है। x कॉमन लिया, x प्लस तेरह, यहां से क्या है भाई, जबरदस्ती हम माइनस बारह कॉमन निकालेंगे। क्यों? क्योंकि माइनस भी कॉमन आ ही रहा है, बारह भी कॉमन आ ही रहा है, तो इसलिए x प्लस में तेरह, तो x प्लस तेरह x माइनस बारह, तो x प्लस तेरह को जीरो के बराबर, x माइनस बारह के जीरो के बराबर, प्लस का तेरह इधर आके माइनस, माइनस का बारह इधर आके प्लस, आंसर आपके सामने, ठीक है। चलिए अब इसकी बारी, तो ये आप खुद करेंगे, सेम ऐसा ही है, ठीक है। इसको करवाता हूं मैं, ठीक है, इसको करवाता हूं, x square plus five x minus seven fifty बराबर जीरो, यही है। चलिए तो यहां तो वन है, वन से सेवन फिफ्टी को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा सेवन फिफ्टी, सेवन फिफ्टी को टू से करेंगे थ्री सेवन फाइव, फिर थ्री से करेंगे वन टू फाइव, फिर फाइव से करेंगे टू फाइव, फिर फाइव से करेंगे फाइव, फिर फाइव से करेंगे वन। अब मुझे गैप कितने का चाहिए, फाइव का। मुझे गैप कितने का चाहिए, फाइव का। तो मुझे फाइव का ये गैप का मतलब ये हुआ कि फाइव के दो अलग अलग स्प्लिट मुझे करने ही पड़ेंगे। तो जैसे एक तो बना लो आप फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, ठीक है, और एक बना लो ये थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी। हाँ जी, थर्टी में से ट्वेंटी फाइव जाएगा तो फाइव आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा, बन गया भाई काम।
एक्स स्क्वायर, हाँ जी फाइव मेरे को कैसा चाहिए, प्लस का, तो थर्टी बड़ा करेंगे और ट्वेंटी फाइव छोटा। हाँ जी, तो क्या मैं इसे भी तो ट्वेंटी फाइव इंटू में थर्टी लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? क्यों लिख सकता हूं? क्योंकि पच्चीस तीन पिछहत्तर और जीरो का साढ़े तीन सौ, वो साढ़े सात सौ। एक्स कॉमन ले लो, एक्स प्लस तीस, दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, एक तो माइनस तो आ ही रहा है, पच्चीस भी आ रहा है, एक्स प्लस तीस। ठीक, पता है ना प्लस कहां से आया ये, क्योंकि जब जबरदस्ती माइनस कॉमन लेते तो क्या आएगा उसकी जगह पे, plus. Answer x plus thirty x minus twenty five बराबर जीरो, तो एक्स प्लस थर्टी बराबर जीरो और एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव बराबर जीरो। प्लस का थर्टी इधर आके माइनस और माइनस का ट्वेंटी फाइव इधर आके प्लस, तो आंसर आपके सामने है। तो बच्चों मैंने आपको यहाँ पे आंसर्स निकालना सिखा दिया, मतलब जीरोस निकालना सिखा दिया कि पॉलिनोमियल में हम लोग जीरोस कैसे निकालते हैं। सही बात है कि नहीं? हमने हम लोगों ने क्या सीखा कि पॉलिनोमियल्स के अंदर जीरोस कैसे निकाले जाते हैं। तो बच्चों ये छह सात क्वेश्चन करके हम लोगों ने पॉलिनोमियल्स के जीरोस निकालने के बारे में जानकारी देख ली। अब मैं आपको होमवर्क में तकरीबन तीस चालीस क्वेश्चन ऐसे ही दे दूंगा, बस आपको उसमें क्या करने होंगे, जीरोस फाइंड करने होंगे, ठीक है। अच्छा, लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती। अब यहां पर इसको वेरीफाई करने के लिए भी आ सकता है कि आप भाई जो आंसर निकाल रहे हो मुझे वेरीफाई करके दिखाओ कि आंसर बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, ये आंसर बिल्कुल करेक्ट है, इसको वेरीफाई करके दिखाइए मुझे। तो हमने कहा ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं, हम लोगों ने भाई कंसेप्ट तो सीख ही रखा है, तो जब कंसेप्ट सीख रखा है तो फिर इसको सॉल्व करने में हमें कोई परेशानी नहीं है। अब करना कैसे है प्यारे बच्चों, आपको कुछ नहीं करना। जो आप ये जीरोस देख रहे हो ना, आप इनको नाम अल्फा और बीटा करके दे दो। आप इन्हें नाम जो है क्या कर दो, इनका नाम अल्फा और बीटा नाम दे दो इनको, ठीक है। अब अल्फा और बीटा कुछ जाने पहचाने से याद आए होंगे कि सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, ये याद आया कुछ? तो अगर आपको सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस याद अगर आ गया हो गया, तो आपको बस एक छोटा सा काम करना है। क्या काम करना है? आपको दो चीजें फाइंड करनी है, सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। तो जरा ध्यान से देखिए, अगर हम बात सम ऑफ जीरोस की करें, और मेरे प्यारे बच्चे हिंदी वाले खासकर सुनेंगे, सम ऑफ जीरोस को हिंदी में क्या बोलते हैं? शून्यकों का योग। क्या बोलते हैं? शून्यकों का योग, ठीक है बच्चों। और शून्यकों का योग जो है आपका वो होता है माइनस बी अपॉन में ए। याद आया? लास्ट क्लास में पढ़ा है हमने। अच्छा, अब sum of zeros alpha plus beta, हाँ जी, माइनस बी अपॉन में ए होता है, तो माइनस तो अपनी जगह पे रहेगा बच्चों। बी कितना है? बी मैंने क्या बताया था, एक्स के साथ वाला, तो एक्स के साथ जब कुछ भी नहीं है तो कौन होगा, वन। ए कितना है? ए भी वन, तो अल्फा और बीटा कितना है, ये तो माइनस वन आ गया भाई। तो जरा वेरीफाई करते हैं, चलो अल्फा कितना है, माइनस तेरह, बीटा कितना है? प्लस का बारह। क्या माइनस तेरह में से प्लस का बारह जाएगा, माइनस का एक आएगा? लो जी, हो गया वेरीफाई, हुआ कि नहीं हुआ वेरीफाई? तो ये हमने क्या निकाला, सम ऑफ जीरोस। लेकिन खाली इसी से काम नहीं चलाएंगे, इसके साथ एक काम और करेंगे हम, product of zeros, product of zeros ये भी निकालो, मतलब शून्य को, शून्य को का गुणनफल। क्या निकालोगे आप? शून्यकों का गुणनफल। और आप अच्छे से जानते हैं शून्यकों का गुणनफल कितना होता है बच्चों, सी अपॉन में ए, ठीक है, यानी alpha beta is equal to C. बच्चों सी कौन है? ये है। अच्छा, अब एक बात, मेरी बात सभी बच्चे ध्यान से सुनेंगे भाई, ये चीज जो लिखी है ना, इस बात को ये ध्यान रखना कि इसके साथ माइनस है या प्लस है। अगर माइनस है तो माइनस वाला पूरा नंबर लिखेंगे और प्लस है तो प्लस वाला नंबर लिखेंगे। समझ में आ रही है बात? और अपॉन में ए, ए कितना है? वन, क्योंकि माइनस प्लस को छोड़ना नहीं है, माइनस प्लस को साथ में लेके चलना है। तो ये आ गया माइनस का 156, ठीक है। तो चलिए वेरीफाई करते हैं प्यारे बच्चों, अल्फा माइनस का तेरह और बीटा प्लस का बारह, मल्टीप्लाई करोगे माइनस का 156 ही आएगा। तो लीजिए हमारे पास सम ऑफ जीरोस भी एक जैसा आ गया और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी एक जैसा आ गया। तो इसका मतलब जो हमने आंसर निकाला है वो बिल्कुल क्या है, करेक्ट है। क्या सभी बच्चों को समझ में आ चुका है कि हाँ जी किस तरीके से जीरोस फाइंड करते हैं और किस तरीके से भाई उसको वेरीफाई करते हैं, ठीक है। इसमें भी देख सकते हैं हम लोग, ठीक है, सम ऑफ जीरोस मैं लिख नहीं रहा हूं, डायरेक्ट कर रहा हूं, alpha beta minus B upon A, हाँ जी माइनस बी, माइनस तो अपनी जगह पर रहेगा, बी कितना है फाइव, ठीक, ए, ए कौन है वन, तो माइनस का five, alpha minus thirty, beta plus twenty five, solve minus five, ठीक। अच्छा, जिसने मेरी लास्ट क्लास नहीं देखी है, पिछली क्लास, वो आप जरूर देख लें, क्योंकि अगर वो, वो नहीं देखोगे तो फिर ये वाली बात समझ में नहीं आएगी कि क्या चल रही है, ठीक है। अच्छा, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, शून्यकों का गुणनफल अल्फा बीटा क्या आता है, सी अपॉन ए, सी कितना है माइनस का साढ़े सात सौ, ए कितना है वन, ठीक है। तो अल्फा, अल्फा कितना है माइनस का तीस और बीटा कितना है पच्चीस, तो मैंने बताया था ना पच्चीस तिया पिछहत्तर, साढ़े सात सौ हो तो गया ये, आगे दोनों बराबर। तो बस आपको ऐसे वेरीफाई करना है, यानी आपको जीरोस फाइंड करने हैं और जीरोस फाइंड करके ये वाला काम करना है और आपके सामने आंसर, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चंस मैं आप लोगों को अभी दूंगा, ठीक है, इस, इसी से रिलेटेड, तो वो सारे आपको घर से करने हैं, ठीक है। चलिए, तो इसके बाद अब मैं एक नए टॉपिक की तरफ आगे बढ़ रहा हूं, तो इसको नोट कीजिए, फिर उस टॉपिक को आगे हम करते हैं।
प्यारे बच्चों, अब मैंने आपको यहां तक के क्वेश्चंस तो करवा दिए जिसमें हमें पॉलिनॉमियल को सॉल्व करना है, जीरोस निकालने हैं। लेकिन अब पता क्या है, अब आपके सामने एक नया टाइप आ रहा है। अब की बात ना आपको पहले से ही जीरोस दिए हुए हैं, जीरोस आर गिवन, शून्यक दिए गए हैं, शून्यक दिए गए हैं। समझ रहे हो मेरी बात को? आपको पहले से ही शून्यक दिए हुए हैं और आपसे पता है क्या बोला है, भाई इसका पॉलिनोमियल बना के दिखाओ, इसका बहुपद बना के दिखाओ। इतना सिंपल कंटेंट। एक बार तो हद हो गई, ये दो नंबर में आ गया। कितने में आ गया? दो में। कैसे आया जरा देखेंगे। जैसे ये दिया हुआ है, ये आपको दो जीरोस दिए गए हैं और उसमें ये बोला है कि ये वाला जो जीरोस है, ठीक है, वो सम ऑफ जीरोस है, मतलब शून्य का योगफल है, शून्य को का योगफल है, जबकि ये वाला जो है ये प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है। क्या है? प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है। ये क्वेश्चन में बोला गया आपसे, ठीक है, शून्य को का गुणनफल है, ठीक है जी। और आपसे कहा गया कि भाई जल्दी से मुझे पॉलिनोमियल बना के दिखाओ, बहुपद बना के दिखाओ। तो बस एक छोटा सा फॉर्मूला है, वो आपको यहां पे देखना है और वैल्यू उठा के पुट करनी है, दो नंबर आपके जेब में। कैसे देखिए, फॉर्मूला है x square minus sum of zeros x plus sum of, sorry गलत बोल दिया, product of zeros, product of zeros. पल्ले पड़ रही बात? हिंदी वाले कैसे लिखेंगे? एक्स स्क्वायर माइनस शून्य को का योग इंटू में एक्स प्लस शून्य को का गुणनफल, का गुणनफल। समझ में आ रही बात? ठीक। अब इतना बड़ा बड़ा लिखने में तो भाई हो सकता है थोड़ा अजीब सा लगे आपको, तो इसका मैंने शॉर्ट फॉर्म भी बना दिया है। क्या बनाया है? X square sum of zeros, sum है एस लिख दो, एक्स Plus product of zeros, product है p लिख दो, बात खत्म। देखो फॉर्मूला क्या बना, x square minus S x plus P, कितना सिंपल हो गया। लेकिन भाई एग्जाम में ना आप ऐसे ही करेंगे जैसे मैंने यहाँ पे करवाया। क्यों? क्योंकि टीचर को क्या पता भाई एस का मतलब क्या है, है? एस का मतलब सावित्री समझ ले, फिर क्या करोगे आप लोग, ठीक है। तो भाई इस बात का ध्यान रखना कि एस का मतलब सम ऑफ जीरोस वहां पे लिख के दिखाना। ये आपके एमसीक्यू के लिए है कि अगर आपका पास एम, भाई आपके पास एमसीक्यू आ गया तो आप फटाफट ऐसे सॉल्व कर लो, ठीक है। लेकिन अगर भाई रिप्रेजेंट करने के लिए आ गया तो आपको ऐसे ही करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, तो x square minus S, S की वैल्यू कितनी दी है, वन बाय फोर, लीजिए भाई one by four x. P, P कितना है वन, तो ये लीजिए पी आ गया वन, ठीक है। तो ये आपके पास आ गया पॉलिनोमियल। लेकिन भाई ये कैसा पॉलिनोमियल है, ये तो बड़ा अजीबोगरीब पॉलिनोमियल देख गया, आज तक तो नीचे नहीं देखा था फोर, ये नीचे फोर आ गया। तो गलत नहीं है, बस सही रूप से लिखना है। कैसे लिखना है ध्यान से देखिए, इसे कुछ नहीं करना, पूरे पॉलिनोमियल को अपॉन में क्या दिख रहा है फोर, तो फोर दिख रहा है ना, तो फोर से ही मल्टीप्लाई कर दो। पूरे पॉलिनोमियल को, पूरे बहुपद को किससे मल्टीप्लाई, फोर से। अगर फोर है तो फोर, थ्री है तो थ्री, टू है तो टू, जो भी नंबर है बस उससे मल्टीप्लाई कर दो, बात खत्म करो भाई। और अब हर किसी से मल्टीप्लाई करना है, फोर को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करो तो होएगा फोर एक्स स्क्वायर, फोर को इस पूरे से मल्टीप्लाई करो तो चलो करके देखना जरा, जब पूरे से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर से फोर तो कट जाएगा, तो बचेगा क्या एक्स। अब फोर को वन से मल्टीप्लाई करो तो फोर, तो पॉलिनोमियल क्या बन गया four x square minus x plus four. Clear हुआ सभी बच्चों को, कोई दिक्कत? तो जल्दी से इसको नोट कीजिए, फिर मैं एक क्वेश्चन और दे रहा हूं, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैंने ये ले लिया क्वेश्चन, आपकी बार जीरोस लिया मैंने root two one by three, root two one by three, ठीक है। तो कैसे करेंगे, इसको नोट कर लिया? अगर इसको नोट कर लिया तो आगे देखिए अभी ये कैसे करेंगे, एक्स स्क्वायर एस, एस की जगह पे root two x, P, P की जगह पे वन बाय थ्री। अब मैंने क्या बताया था, अपॉन में आ गया, कोई बात नहीं, कितना अपॉन में थ्री, थ्री से ही मल्टीप्लाई, तो थ्री को एक्स स्क्वायर से थ्री एक्स स्क्वायर, थ्री को रूट टू से three root two x, one by three को थ्री से, थ्री से थ्री कट गया वन, पॉलिनोमियल आपके सामने, कोई दिक्कत? तो कभी जिंदगी में दिक्कत आएगी इन सब क्वेश्चनों में, है ना, बिल्कुल सरल। तो भाई आपके लिए होमवर्क प्रोवाइड करा दिया जाएगा, इसके कम से कम 10 से 12 क्वेश्चन आपको होमवर्क में दे दिए जाएंगे, और पीछे जो मैंने बताया था पॉलिनोमियल को वेरीफाई करने वाला, उसके भी कम से कम 20 क्वेश्चंस मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा आपके होमवर्क में। तो इसको ध्यान से नोट कर लीजिए, समझ लीजिए, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं।